एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nifty and bank Nifty option chain के बारे में। उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे ये जो मार्केट में SELLING चल रही है कंटिन्यूस, ये कितने दिन और चल सकती है और यहाँ पे अगले दो ट्रेडिंग सेशन कितने इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कल का ट्रेडिंग सेशन कैसा रह सकता है। तो सबसे पहले बात करें मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए थे, लेवल बताए थे। मैंने आपको क्लियरली बोला था सत्रह चार सौ के लेवल पे जो कॉल राइटर है वो बढ़ रहे हैं। अगर हम सत्रह चार सौ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट हुए तो सत्रह दो सौ पचास तक का आपको वन वे फॉल देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये सत्रह चार सौ ब्रेक हुआ और जैसे ही यहाँ पे ये जैसे ये यहाँ पे ब्रेक हुआ आपका और ये पूरा जो फॉल था वो वन वे फॉल था। इस फॉल में हमने ऑलमोस्ट सत्रह दो सौ के आसपास का लो बनाया था। उसके बाद फिर ये यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ और फिर आप देख सकते हो यहाँ पे ये ब्रेकडाउन और ये सत्रह हज़ार हमने टेस्ट किया और अब ये दोबारा से एक लेवल, एक रेंज बन गई है। सेम चीज़ बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी में तो मैंने आपको क्लियरली बोला था कि बैंक निफ्टी को शॉर्ट कर लीजिए क्योंकि बैंक निफ्टी SELLING में अभी भी पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। तो बैंक निफ्टी में जिन लोगों ने शॉर्ट किया होगा डेफिनेटली ये एक ब्रेकडाउन था यहाँ पे, ये आप देख सकते हो ये ब्रेकडाउन और फिर ये वन वे SELLING ऑलमोस्ट देखने को मिली है। अब क्या होगा कल का ट्रेडिंग सेशन में, ये चीज़ हम समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, ठीक है। सबसे पहले ऑप्शन चेन डाटा को देखते हैं और यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करता हूँ डाटा और यहाँ पे आपको पता चलेगा निफ्टी में अगर आप देख सकते हो सत्रह दो सौ पे पच्चीस लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हो गया है। कॉल साइड पे आपको दिखेगा और पुट साइड पे आपको उनतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। सत्रह तीन सौ की बात करते हैं तो सत्रह तीन सौ की पुट पे आपको पंद्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, बट यहाँ पे अनवाइंडिंग स्टार्ट हो गई है, आप देख रहे हो। तो इसका मतलब क्या है कि अब मार्केट में ऊपर जाने की जगह थोड़ी सी कम है। सत्रह तीन सौ की कॉल पे सत्ताईस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। नीचे बढ़ते हैं तो सत्रह हज़ार की जो कॉल है वहाँ पे तेरह लाख का ओपन इंटरेस्ट आज के दिन ऐड हो गया है और पुट साइड पे दिख रहा है फिफ्टी वन लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है। प्लस यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट धीरे धीरे घट रहा है। इसका मतलब क्या है, सत्रह हज़ार आपके लिए कोई इंपॉर्टेंट यहाँ पे लेवल नहीं रहा है। हो सकता है कल के दिन में ही ये ब्रेक हो जाए, ठीक है। आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है फ़िलहाल, ठीक है। ऊपर आपको रेजिस्टेंस कहाँ मिलने वाला है, सत्रह हज़ार चार सौ पे आपको रेजिस्टेंस मिलने वाला है क्योंकि यहीं से निफ्टी ने ब्रेकडाउन दिखाया है। तो ये लेवल और सत्रह पाँच सौ का लेवल ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम करेंगे क्योंकि बयालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे और छियासी लाख का ओपन इंटरेस्ट आपको सत्रह पाँच सौ की कॉल पे यहाँ पे दिख रहा है। अभी भी अगर देखा जाए यहाँ पे तो पुट राइटर्स अभी भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा ओपन इंटरेस्ट लेके बैठे हुए हैं। अगर देखा जाए तो वो और भी यहाँ पे अनवाइंडिंग का प्रेशर बना रह सकता है। मुझे जो एक्सपेक्टेशंस है निफ्टी सोलह हज़ार सात सौ तक भी गिर सकता है या सोलह हज़ार छः सौ तक भी गिर सकता है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ के रखिए। अगर बात करें चार्ट पे तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं तो चार्ट पे देखते हैं निफ्टी के लिए अब कौन से टारगेट ओपन हो रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डे चार्ट देखते हैं और आपको यहाँ पे क्लियरली दिखेगा कि ऑलमोस्ट पाँच ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी ने 18,350 से 17,000 का यहाँ पे लेवल देख लिया है। अब क्या ये नया स्विंग लो लगाएगा, ये चीज़ यहाँ पे है। कन क्या ये नया स्विंग लो लगा सकता है अगले दो ट्रेडिंग सेशन में? चांसेस वेरी हाई, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि जैसे जैसे लेवल ब्रेक होंगे सेलिंग क्या है और एग्रेसिव यहाँ पे पैनिक सेलिंग बनती जाती है नीचे के लेवल पे, क्योंकि यहाँ से मार्केट काफ़ी तेज़ी से ऊपर गया था। तो मैंने आपको ऑलमोस्ट एक हफ्ते पहले यही चीज़ बताई थी कि जितनी तेज़ी से मार्केट ऊपर जाएगा ना उतनी तेज़ी से नीचे भी आता है, क्योंकि ये जो बाइंग है ये सस्टेनेबल बाइंग नहीं है, ये सिर्फ टेम्प्रेरी बाइंग है और जैसे जैसे मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आएगी वो प्रॉफिट बुकिंग बढ़ती चली जाती है। अब हमारे पास जो इम्पोर्टेंट लेवल है अब जो है वो है सत्रह हज़ार। अगर सत्रह हज़ार ब्रेक होता है तो सीधा सीधा यहाँ पे जो टारगेट खुलता है वो खुलता है सोलह हज़ार आठ सौ और फिर ये स्विंग लो, सिंपल सी चीज़ ये है, आप समझ लो। यानी अगले दो ट्रेडिंग सेशन में एक्सपायरी से पहले आपको कहीं ना कहीं निफ्टी सोलह हज़ार सात सौ या सोलह हज़ार छः सौ भी दिखा सकता है पैनिक सेलिंग में, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर शॉर्टर टाइम फ्रेम की बात करें तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है एक रेंज बनी है, ठीक है, एक रेंज बनी है। इस रेंज का अगर ब्रेकडाउन होता है तो आप शॉर्ट करके काम करिए। जैसे ही सत्रह हज़ार ब्रेक होता है टारगेट आपका पहला सोलह नौ सौ, दूसरा सोलह आठ सौ का यहाँ पे क्लियरली खुलता हुआ दिखाई देगा। यानी इस चैनल का जैसे ही ब्रेकडाउन होता है आप शॉर्ट कर सकते हो इमीडिएटली, आप सत्रह हज़ार की पुट या सोलह नौ सौ की पुट या सोलह आठ सौ की पुट लेके काम कर सकते हो। बाइंग के लिए आपके पास अभी मैं बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ क्योंकि इवेंट है, इवेंट से पहले की जो सेलिंग होती है वो नॉर्मली कंटिन्यू रहती है, तो इसीलिए आप बजट के बाद यहाँ पे let the market को डिसाइड करने दीजिए, एक ग्रीन कैंडल बनाए और थोड़ा सा स्टॉप करने की कोशिश करें, हॉल्ट करने की कोशिश करें, तब यहाँ पे हम बाइंग की यहाँ पे रिकमेंडेशन दे सकते हैं। बट फ़िलहाल आप ये समझ लीजिए कि कोई भी उछाल सत्रह हज़ार तीन सौ तक का एक सेलिंग के लिए ही यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी को भी देख लेते हैं यहाँ पे एक बार। bank Nifty bank Nifty ने आज आपका जो लो बना वो बना आपका छत्तीस हज़ार चार सौ। अगर डे चार्ट पे बैंक निफ्टी को देखोगे तो आपका इसने एग्जैक्टली जो सपोर्ट लिया था वो इस लेवल से सपोर्ट लिया है, जो कि एक कंसोलिडेशन वाला लेवल था। ये जो आपका ये जो ब्रेकआउट हुआ था, आप इसको आप थोड़ा सा और नीचे कर सकते हो, ठीक है। तो इस लेवल से ही इसने सपोर्ट लिया है। तो अगर कल ये इस लेवल के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आपको एक और बड़ी कैंडल देखने को मिल सकती है। इस कैंडल की ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि काफ़ी नीचे तक मार्केट गया और फिर ऊपर आ गया। लेकिन अगर कल सेलिंग होती है तो कल आपको एक और बड़ी कैंडल देखने को मिल सकती है, या एक्सपायरी के दिन भी आपको एक बड़ी कैंडल देखने को मिल सकती है। तो कल आपको नज़र क्या रखना है, कल आपको नज़र यही रखनी है कि ये आपके पास रेंज है, ठीक है, ये आपके पास रेंज है ऑलमोस्ट। अगर ये छत्तीस हज़ार सात सौ पचास के नीचे दोबारा से निकलता है तो आप इमीडिएटली इसको शॉर्ट कर सकते हो। और पहला टारगेट आपका होगा वही छत्तीस हज़ार चार सौ का, और छत्तीस हज़ार चार सौ ब्रेक होता है तो फिर आपके पास जो टारगेट खुलता है वो छत्तीस हज़ार का टारगेट खुलता है। बाइंग के लिए यहाँ पे मैं कोई अभी रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, यहाँ पे क्लियरली आपको SELLING का ही प्लान करना चाहिए। सैंतीस हज़ार दो सौ पचास आप स्टॉप लॉस लेके चल सकते हो अगर, क्योंकि मार्केट जाहिर सी बात है विक्स जंप किया है तो मार्केट वॉलेटाइल भी होगा, तो आपका स्टॉप लॉस भी थोड़ा सा बड़ा ही बनेगा। तो सैंतीस हज़ार दो सौ पचास के ऊपर अगर पंद्रह मिनट की क्लोजिंग आ जाती है, यानी यहाँ पे आके कोई कैंडल क्लोज हो जाती है फिफ्टीन मिनट्स में, तो फिर आप अपना जो शॉर्ट है उसको एग्जिट कर सकते हो, अदरवाइज़ आप अपने शॉर्ट में बने रह सकते हो। यहाँ पे जो bank Nifty का टारगेट है, एक्सपेक्टेशंस जो लग रही है वो अराउंड आपकी पैंतीस छत, हाँ अराउंड आप मान के चलो पैंतीस आठ सौ, पैंतीस सात सौ तक bank Nifty गिर सकता है, यानी एक और फॉल आपको हज़ार से बारह सौ पॉइंट का यहाँ पे देखने को मिल सकता है, हो सकता है उससे ज़्यादा का भी देखने को मिल जाए। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये चीज़ समझ लीजिए। अब जो SELLING आएगी वो bank Nifty में ज़्यादा तेज़ी से आ सकती है, क्योंकि इसके पीछे दो रीज़न है। अभी तक निफ्टी गिर रहा था काफ़ी तेज़ी से, bank Nifty अभी भी होल्ड कर रहा था, ठीक है। बट आज क्या हुआ, आईसीआईसीआई बैंक के भी रिजल्ट आ गए, ठीक है, एक्सिस के भी अभी आ जाएंगे, एचडीएफसी के ऑलरेडी आ चुके हैं, कोटक के फ्राइडे को आएंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो बेसिकली जो एक डर होता है ना कि रिजल्ट के बाद कहीं स्टॉक शॉर्ट अप ना कर जाए, जो शॉर्ट्स बने होते हैं वो कवर ना हो जाएं, तो लोग उसमें थोड़ा सा ना ध्यान से SELLING कर रहे होते हैं। बट आपने देखा रिजल्ट के बाद एचडीएफसी बैंक कैसे गिरा है, आप आईसीआईसीआई बैंक आज होल्ड कर गया, मोस्ट प्रोबेबली कल के ट्रेडिंग सेशन में आईसीआईसीआई बैंक में भी SELLING देखने को मिल सकती है और एक्सिस बैंक में भी SELLING देखने को मिल सकती है। तो ज़्यादातर बैंकों के रिजल्ट आ चुके हैं, कोटक महिंद्रा बैंक के रिजल्ट आने हैं फ्राइडे को, कोटक महिंद्रा बैंक में ऑलरेडी यहाँ पे SELLING चल रही है। तो थोड़ा सा bank Nifty अब एग्रेसिवली गिर सकता है, तो इस पर आप ज़रूर नज़र रखिएगा। ग्लोबल मार्केट की बात कर लेते हैं तो एक बार डाउ फ्यूचर देख लेते हैं कैसा कामकाज कर रहा है। करंटली 200 पॉइंट ऊपर से ये ऑलमोस्ट फ्लैट हो गया है, करीब 25 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है यहाँ पे। ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। देखो नैस्डैक की बात करें वो भी फ्लैट कामकाज कर रहा है यहाँ पे, और ये बट एक चीज़ यहाँ पे देखने की चीज़ यही है कि ये कंटिन्यूसली गिर रहे हैं पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से, तो क्या इनमें आज बाउंस बैक आता है या फिर और SELLING देखने को मिलेगी। अगर बाउंस बैक आता है तो हम स्लाइटली गैप अप भी खोल सकते हैं, बट हमारे मार्केट में आप गैप अप में भी आप थोड़ा सा SELLING की ही अपॉर्चुनिटी ढूंढिए इन दो पर्टिकुलर ट्रेडिंग सेशन में। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसा दिन लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।